Electricity bill के बारे में। सो फ्रेंड्स, Electricity bill के बारे में एक और वीडियो मैं बना चुका हूं और जिसमें पेटीएम से Electricity bill को पे कैसे करें उसके बारे में बताया हूं। सो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे phonepe से Electricity bill को पे कैसे करें, क्योंकि फ्रेंड्स बिजली बिल एक ऐसी एक्सपेंसेस है जो हर महीने आती है, मतलब हर महीने बिजली बिल का भुगतान करना पड़ता है। अगर किसी माह बिजली बिल का भुगतान करना चूक जाए या छूट जाए तो अगले माह पेनल्टी के साथ भुगतान करना पड़ता है। इसलिए फ्रेंड्स, अगर आप बिजली बिल को भुगतान करने के लिए बिजली ऑफिस जाते हो, वहाँ लाइन लगाकर पे करते हो, तो फ्रेंड्स ये अभी के डेट में बहुत ही बेवकूफ़ी वाली बात है, क्योंकि फ्रेंड्स बिजली बिल को पे करने के लिए बहुत से ऐसे साधन हैं जहाँ से आप पे कर सकते हो, उसे ऑनलाइन पे कर सकते हो, अपने मोबाइल से पे कर सकते हो, जिसमें से फ्रेंड्स एक है phonepe. Phonepe से फ्रेंड्स आप आसानी से बिजली बिल को पे कर सकते हो अपने मोबाइल से। सो फ्रेंड्स, मैं पुरुषोत्तम साहू आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे इस YouTube channel CG technical Tadka में। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब के साइड में दी बेल आइकन को भी एक बार प्रेस कर दीजिए। सो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
सो फ्रेंड्स, phonepe से बिजली बिल को पे करने के लिए सिंपली आप अपने मोबाइल पर आ जाइए और ओपन कर लीजिए phonepe को। सो फ्रेंड्स, phonepe को ओपन करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आप रिचार्ज एंड बिल्स पेबल के ऑप्शन पर जाना है। तो फ्रेंड्स, ये रही रिचार्ज एंड पे बिल्स। तो फ्रेंड्स, यहाँ बहुत सारे बिल्स आप पे कर सकते हो और रिचार्ज भी कर सकते हो, जैसे मोबाइल रिचार्ज कर सकते हो, डीटीएच रिचार्ज कर सकते हो, Electricity bill payment कर सकते हो। ऐसे बहुत से ऑप्शन phonepe पर चालू कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स, हमें अभी करना है Electricity bill को पे करना है। सो फ्रेंड्स, Electricity bill को पे करने के लिए Electricity वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। फ्रेंड्स, उसके बाद आप कौन से state से हो। सो फ्रेंड्स, आप जिस भी state से हो उस state के बिजली सप्लायर को सिलेक्ट कर लीजिए। सो फ्रेंड्स, जैसे कि मेरा है सी छत्तीसगढ़, तो छत्तीसगढ़ में C S P D C L से मेरा बिजली बिल सप्लाई होता है, मेरे घर में C S P D L से बिजली बिल आती है। तो फ्रेंड्स, आप मैं यहाँ पर C S P D C L को सिलेक्ट कर लूँगा। जैसे फ्रेंड्स, इसमें बहुत सारे राज्यों में अलग-अलग कंपनियाँ बिजली प्रोवाइड करती है, बिजली सप्लाई करती है। तो फ्रेंड्स, आपका जो भी है, जो भी कंपनी है उसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। सो फ्रेंड्स, आपको समझ नहीं आ रहा है कि हमारे घर जो बिजली सप्लाई कर रहे हैं वो कौन से कंपनी का है। तो फ्रेंड्स, आपको जो बिजली बिल मिला होगा उसमें स्पष्ट लिखा रहता है कि आप के कंपनी का नाम क्या है। जैसे कि देखिए, जैसे कि friends, Assam power distribution company Ltd, तो यहाँ पर A P D C L लिखा है। उसी प्रकार B E S O scam Bangalore लिखा है। इस प्रकार से फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हो कि पूरा सभी state का बिजली सप्लायर, बिजली डिस्ट्रीब्यूटर का पूरा डिटेल दिया है। तो फ्रेंड्स, मैं चलता हूँ अपने छत्तीसगढ़ के डिस्ट्रीब्यूशन। सो फ्रेंड्स, मैं पे करूँगा C S P D C L को।
बिजली बिल। तो friends C S P D C L को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सो फ्रेंड्स जैसे कि अगर आपको यहाँ पर दिख नहीं रहा है तो यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं C S P D C L करके। सो फ्रेंड्स ये देखिए C S P D C L करके टाइप किया हूँ तो आ गया। सो फ्रेंड्स इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सो फ्रेंड्स यहाँ पर business partner number. So friends आपका जो बिजली बिल है उसमें एक बीपी नंबर होता है, बिल नंबर होता है, वही आपका बिजनेस पार्टनर नंबर है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर उसको डाल लीजिए। सो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर बिजली बिल नंबर को डाल दिया, बीपी नंबर को डाल लिया। सो फ्रेंड्स यहाँ पर व्यू सैंपल बिल भी दिया है। सो फ्रेंड्स इसमें क्या दिया देख लेते हैं। सो फ्रेंड्स इस प्रकार से उपभोक्ता क्रमांक रहता है, वही आपका बिजली बिल या बीपी नंबर है। तो फ्रेंड्स इसको कंफर्म कर लेते हैं। कंफर्म करने के बाद आपको आपका पूरा डिटेल दिखा देगा कि आपके बीपी नंबर में जिसका भी नाम रजिस्टर है उसका नाम दिखा देगा और आपका बिल नंबर भी दिखा देगा और जितना उसमें पेमेंट करने के लिए आपका बिजली बिल आया है उसको भी यहाँ पर दिखा देगा और लास्ट डेट भी यहाँ पर दिखाएगा। सो फ्रेंड्स यहाँ देखिए मेरा पचास रुपये जो इस मंथ का बिल आया है। तो फ्रेंड्स और लास्ट डेट है 25 जुलाई 2020। तो फ्रेंड्स इसे मुझे पे करना है। सो फ्रेंड्स पे करने के लिए इसमें बहुत सारे ऑप्शन हैं। सबसे पहला है भीम यूपीआई से पेमेंट कर सकते हो, दूसरा है डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हो और तीसरा है क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हो। सो फ्रेंड्स इसके अलावा अगर आपके वॉलेट में बैलेंस है तो फ्रेंड्स आप अपने वॉलेट से भी पे कर सकते हो। सो फ्रेंड्स सबसे बेहतर वही रहता है कि आपको कोई सा भी पेमेंट करना हो तो सबसे पहले आप अपने वॉलेट में डाल लीजिए, उसके बाद पेमेंट करते रहिए। सो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर पेमेंट करूँगा भीम यूपीआई से। तो फ्रेंड्स पे करने के लिए सिंपली बिल पे पर क्लिक कर दीजिए। बिल पे पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आप अपना भीम यूपीआई पासवर्ड डाल दीजिए। तो फ्रेंड्स मैं डाल लेता हूँ अपना भीम यूपीआई पासवर्ड। सो फ्रेंड्स इस प्रकार पासवर्ड डालने के बाद आप सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स आपका बिल पेमेंट सक्सेसफुली पे हो जाएगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए बिल पेमेंट सक्सेसफुली करके मैसेज आ गया। इस प्रकार से आप अपने बिजली बिल को अपने मोबाइल से ही पे कर सकते हो। सो फ्रेंड्स इसके बाद डन पर क्लिक कर दीजिए। इस प्रकार से आपका बिजली बिल का पेमेंट हो गया। सो फ्रेंड्स आप देखना चाहते हो आपके ट्रांजैक्शन को तो हिस्ट्री पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर देख लीजिए Electricity bill पेड पचास रुपये फ्रॉम डेबिट डेबिट फ्रॉम आपके जो यूपीआई से आपका जो कटा है उसका डिटेल दिखा दिया है। सो फ्रेंड्स इस प्रकार से PhonePe से बिजली बिल को पे करना बहुत ही आसान है और बहुत ही सिंपल है।